हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे JioFi और Airtel हॉटस्पॉट के बारे में और हम देखेंगे कि दोनों डिवाइसेस में से कौन सा डिवाइस आपकी जरूरत के हिसाब से बेहतर है। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है कि दोनों में से कौन सा डिवाइस बेहतर है या कौन सा डिवाइस लेना चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। इस वीडियो में हम दोनों डिवाइसेस का Full Comparison करेंगे। इन दोनों डिवाइसेस के रिव्यू वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ कार्ड आइकन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी इनका लिंक दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं इन दोनों डिवाइसेस के डिजाइन से। जैसा कि आप देख सकते हैं कि डिजाइन के मामले में दोनों डिवाइस एक दूसरे से काफी अलग है। Airtel का हॉटस्पॉट रेक्टेंगुलर शेप का है जबकि जियो का सर्कुलर। दोनों ही डिवाइसेस पोर्टेबल हैं और आसानी से आप अपने साथ कहीं भी ले जा सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से पोर्टेबिलिटी के मामले में Airtel का बेटर है क्योंकि इसकी हाइट कम है और आसानी से किसी भी पॉकेट में फिट हो जाता है। Airtel का हॉटस्पॉट पूरा व्हाइट कलर में आता है जबकि जियो का ब्लैक कलर में। Airtel के हॉटस्पॉट में सिग्नल और बैटरी इंडिकेटर टॉप पे दिया गया है जबकि जियो में साइड में। JioFi में वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए एक एलईडी इंडिकेटर दिया गया है लेकिन Airtel में ये नहीं है। Airtel में पावर ऑन ऑफ करने के लिए एक बड़ा सा बटन टॉप पे दिया गया है और JioFi में साइड में। इसके अलावा JioFi में डब्ल्यूपीएस के लिए एक बटन दिया गया है जबकि Airtel में डब्ल्यूपीएस के लिए कोई भी बटन नहीं दिया गया है। दोनों ही डिवाइस पावर सेविंग मोड में चले जाते हैं अगर इससे कोई डिवाइस कनेक्टेड नहीं है। JioFi से अगर कोई डिवाइस कनेक्टेड है तो इसके वाईफाई एलईडी का कलर ब्लू से ग्रीन हो जाता है, लेकिन ऐसा कोई भी इंडिकेटर Airtel में नहीं दिया गया है। दोनों ही डिवाइसेस में चार्जिंग और यूएसबी टेथरिंग के लिए माइक्रो यूएसबी पोर्ट साइड में दिया गया है और दोनों ही डिवाइसेस में रिमूवेबल बैटरीज लगी हैं। बैटरी की बात की जाए तो Airtel में पंद्रह सौ एम एच की बैटरी और JioFi में तीन हज़ार एम एच की बैटरी लगी हुई। या फिर JioFi का बैटरी निकाल करके आप डायरेक्टली इसको पावर बैंक या पावर एडाप्टर से भी चला सकते हैं, लेकिन ये चीज़ आप Airtel के साथ नहीं कर सकते। JioFi यूज़ करके आप कॉल कर सकते हैं लेकिन Airtel हॉटस्पॉट में ये पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे मैं एक स्पेशल चीज़ मेंशन करना चाहूँगा कि Airtel के हॉटस्पॉट को अनलॉक किया जा सकता है लेकिन JioFi को नहीं। अनलॉक करने के बाद आप इसमें कोई भी सिम यूज़ कर पाएंगे। ध्यान दीजिए कि अनलॉक करने के बाद आपके डिवाइस की वारंटी चली जाएगी। अगर आप Airtel को अनलॉक करने का तरीका जानना चाहते हैं तो इस कार्ड पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी Airtel हॉटस्पॉट को अनलॉक करने का लिंक दिया गया है। मैंने Airtel के पुराने और नए दोनों मॉडल को अनलॉक करके दिखाया है, इसका लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब इन दोनों डिवाइसेस के स्पेसिफिकेशन और फीचर्स को कंपेयर कर लेते हैं। तो अगर मॉडल नंबर की बात करें तो Airtel का मॉडल नंबर है ई पचपन तिहत्तर सी एस छः सौ नौ और JioFi का जो मॉडल नंबर है वो जे एम आर आठ सौ पंद्रह। इन डिवाइसेस की हम बात कर रहे हैं। अगर इन दोनों के प्राइसेस की बात की जाए तो लॉन्च के टाइम पे ऑलमोस्ट दोनों सेम थे, लेकिन इस समय शायद Airtel का जो हॉटस्पॉट है उसका रेट थोड़ा ज़्यादा हो गया, लेकिन JioFi अभी भी आपको नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। दोनों ही डिवाइसेस अपने अपने करियर को सपोर्ट करते हैं। Airtel हॉटस्पॉट Airtel को और JioFi जियो सिम को सपोर्ट करता है। अगर इसमें डेटा पैक की बात करें तो Airtel में जो Airtel का सिम का जो ऑफर होगा वो वो चलेगा और JioFi में जियो सिम का जो ऑफर होगा वो चलेगा, इसके लिए कोई स्पेशल ऑफर नहीं है। Airtel हॉटस्पॉट में नॉर्मल सिम लगता है जबकि JioFi में नैनो। Airtel को अनलॉक पॉसिबल है और JioFi को अनलॉक नहीं किया जा सकता। नंबर ऑफ डिवाइसेस सपोर्ट की बात की जाए तो Airtel 11 डिवाइसेस सपोर्ट करता है, जिसमें से 10 वाईफाई पे और एक यूएसबी टेथरिंग के थ्रू, जबकि जियो 32 डिवाइसेस सपोर्ट करता है, जिसमें से 31 डिवाइस वाईफाई और एक यूएसबी टेथरिंग के through. Voice call support Airtel में नहीं है और JioFi में पॉसिबल है Jio 4G LTE, Jio 4G voice के through. Jio 4G voice app जो है वो कॉलिंग के लिए आपका आईफोन पे काम नहीं करेगा। इसके अलावा आप एंड्रॉयड पे अगर यूज़ करते हैं तो किसी एक डिवाइस में ही एक्टिवेट कर पाएंगे। जैसे ही आप दूसरे डिवाइस में एक्टिवेट करेंगे तो पहले डिवाइस में से वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। Airtel के हॉटस्पॉट में कोई भी मेमोरी कार्ड स्लॉट नहीं दिया गया है, जबकि JioFi में दिया गया है और ये चौंसठ जी बी तक का कार्ड सपोर्ट कर सकता है। दोनों ही डिवाइसेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई सपोर्ट करते हैं। दोनों ही डिवाइसेस में एलईडी इंडिकेटर दिया गया है। बैटरी साइज जैसे कि मैंने पहले बताया Airtel में पंद्रह सौ एम एच और JioFi में तीन हज़ार एम एच है। बैटरी लाइफ की अगर बात की जाए तो Airtel छः घंटे चलता है और जबकि JioFi आठ से दस घंटे। इसके अलावा बैटरी लाइफ जो है वो डिपेंड करता है आपके यूजेस के ऊपर, साथ ही साथ आपके जो नेटवर्क का स्ट्रेंथ है वो किस तरीके से है, तो ये लाइफ कम ज़्यादा होती रहेगी। Airtel हॉटस्पॉट को चार्ज करने में लगभग दो घंटे लगते हैं, जबकि JioFi का साढ़े तीन घंटे। दोनों में ही यूएसबी कनेक्शन दिया गया है। इसके अलावा दोनों ही डेढ़ सौ एम बी पी एस तक का डाउनलोड स्पीड सपोर्ट करते हैं। अगर इसके पैकेजिंग की बात करें तो Airtel हॉटस्पॉट में डिवाइस, बैटरी और केबल मिलता है, जबकि JioFi में डिवाइस, बैटरी, केबल के अलावा आपको एक एडाप्टर भी दिया गया है। दोनों के अगर फॉर्म फैक्टर की बात करें तो दोनों ही डिवाइसेस पोर्टेबल हैं, आप इसको आसानी से कहीं भी कैरी कर सकते हैं। वेट की बात करें तो Airtel पचहत्तर ग्राम का है, जबकि JioFi 95 ग्राम्स का है। दोनों ही डिवाइसेस में इंटरनल एंटीनाज दिए गए हैं, दोनों में कहीं भी एक्सटर्नल एंटीना नहीं दिया गया है। Airtel का जो पुराना मॉडल था उसमें एक्सटर्नल एंटीना लगाने का ऑप्शन दिया गया था, लेकिन नए वाले मॉडल में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर इनके ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो Airtel two G, three G, four G, four G L T ये सारे बैंड सपोर्ट करता है, जबकि JioFi जो है वो F D D L T और T D L T support करता है। इसमें आप टू जी या थ्री जी का सिम नहीं यूज़ कर सकते। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम सपोर्ट की बात की जाए तो Airtel जो है वो विंडोज़ सेवन, विंडोज़ एट, एट पॉइंट वन, टेन, इसके अलावा मैक ओ एस के जितने भी टेन पॉइंट सेवन के बाद से जितने भी वर्जन है वो सारे सपोर्ट करता है। सिर्फ ये विंडोज़ आर टी को सपोर्ट नहीं करता है। JioFi आपका विंडोज़ एक्स पी, विस्टा सेवन, एट से लेकर के आपका मैक ओ एस, लिनक्स सभी ऑपरेटिंग सिस्टम्स को ऑलमोस्ट सपोर्ट करता है। तो अब ओवरऑल बात की जाए कि दोनों डिवाइसेस में से कौन सा बेहतर है, कौन सा आपको लेना चाहिए, तो कुछ नहीं कह सकते कि कौन सा डिवाइस बेहतर है, क्योंकि दोनों अपने अपने कैरियर को सपोर्ट करते हैं। एक Airtel को सपोर्ट करता है, दूसरा जियो को सपोर्ट करता है। अगर आपको जियो यूज़ करना है तो आप JioFi लीजिए, उसके साथ आपको बेनिफिट ये है कि कॉलिंग फीचर मिल जाती है। लेकिन अगर आपको Airtel का सिम यूज़ करना है तो आप Airtel का हॉटस्पॉट ही लीजिए। लेकिन आपको सिर्फ इंटरनेट के लिए चाहिए और आप चाहते हैं कि उसमें जियो और Airtel कुछ भी चले, आप कहीं भी ट्रैवल करें, आपको जो उस वक्त सिग्नल मिले आप उसी का सिम यूज़ करें, तो मैं तो प्रेफर करूंगा कि आप कोई भी हुआवे का कोई अनलॉक्ड वर्जन लीजिए जो कि थोड़ा सा कॉस्टली आता है, तीन हज़ार चार हज़ार के राउंड आता है, जिसको कि जिसमें कि आप यूज़ कर सकते हैं कोई भी सिम, चाहे वो Airtel का हो या जियो का हो, आइडिया का हो, वोडाफोन, कोई भी सिम आप यूज़ कर सकते हैं। या फिर आप Airtel का हॉटस्पॉट ले करके ये वाला अनलॉक कर सकते हैं, तो अनलॉक करके भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें जियो का सिम प्रॉपर चलता है, मैं खुद यूज़ करता हूँ और काफ़ी अच्छा चलता है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम अभी तक तो नहीं आई है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कंपैरिजन पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के इस बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और इस घंटे के आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन एक्टिवेट करें। धन्यवाद।